तो मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, कैसे हो आप लोग? नई वीडियो में फिर से स्वागत है। ये टाटा की पंच देख रहे हैं आप अपनी स्क्रीन पे। Tata Punch का एकम्प्लिस्ड मॉडल एस वेरिएंट आपके सामने खड़ा है। इस गाड़ी के बारे में बात करेंगे, पूरा कवर करेंगे इस गाड़ी को। जिस भाई को भी एसयूवी गाड़ी लेनी होती है और बजट कम होता है तो वो सीधा Tata Punch की तरफ जाता है। तो Tata Punch के बारे में क्या क्या चीज़ें अपडेट हुई हैं, सारे फीचर, सारी चीज़ें एक्सप्लेन करते हैं। अब शुरू करेंगे अपनी वीडियो। फीचर्स की बात करें अगर हम गाड़ी की तो यहाँ पे नॉर्मल पार्किंग लाइट यहाँ मिल जाती है, यहाँ पे इंडिकेटर का सेटअप देखने के लिए मिल जाता है, ऑटोमेटिक हैलोजन, यहाँ पे हेडलैम्प्स, नीचे फॉग लाइट और टेरर डिज़ाइन में ये वाले जो शेप का यहाँ पे बम्पर डिज़ाइन दिया गया बढ़िया है। पंच की badging, piano glass black finish के साथ ये वाली ग्रिल, टाटा का लोगो, नीचे क्रोम की एक line end to end continue रहने वाली है। इतने Feature Loaded, इसमें आपको रेन सेंसर वाइपर मिलते हैं। तो ये हमारा कंप्लीट फ्रंट लुक गाड़ी। टायर की तरफ नज़र मारे तो 15 इंचेस के हाइपर स्टाइल व्हील्स में देखने के लिए मिल जाएंगे, जो कि अलॉय व्हील नहीं है, व्हील कैप वाले डिज़ाइन इसमें दिया गया है। ठीक है, बॉडी की क्लाइटिंग, डोर क्लाइटिंग के नीचे देखें, ऊपर देखेंगे तो यहाँ पे आपको क्रोम की एक बिडिंग दी गई है, जो कि एक एक्सेसरीज का पार्ट है। एक सौ सतासी एम एम का ग्राउंड क्लियरेंस के साथ ये गाड़ी आपको मिल जाती है। ये चीज़ बढ़िया है। ओ आर बी एम में इंडिकेटर की प्लेसमेंट, बॉडी कलर इसके आपको मिल जाते हैं, door handles, A B C pillar black out मिलते हैं इस गाड़ी में आपको, तो ये चीज़ बढ़िया है। रियर में ड्रम, फ्रंट में डिस्क ब्रेक मिलते हैं। और ये सन, ये जो डोर वाइजर है ये आपका एक्सेसरीज का पार्ट है। तो फ्रंट साइड और रियर से बिल्कुल धांसू सी लगती है गाड़ी देखने में, तो ये चीज़ बहुत बढ़िया लगी है मुझे तो पर्सनली। गाड़ी की बैक प्रोफाइल की बात करेंगे तो यहाँ पे जो क्रोम देख रहे हैं एक्सेसरीज का पार्ट है, इंडिकेटर पूरा हैलोजन का सेटअप रहने वाला है, टेल लाइट का भी पूरा एलईडी मिल जाती है। और यहाँ पे आपको ये जो क्रोम मिल रहा है ये भी एक्सेसरीज का पार्ट है। दो दो पार्किंग रिवर्स सेंसर मिल जाते हैं देखने के लिए, ब्लैक कलर की क्लाइटिंग और ये कैमरा की प्लेसमेंट। यहाँ पे एक क्रोम की बिडिंग और मिलती है, टाटा का लोगो, पंच की बैजिंग के साथ। वाइपर डिफोगर नहीं मिलता, हाई माउंटेड स्टॉप लैंप और ऊपर आपको देखने के लिए मिलता है सनरूफ वगैरह सब चीज़। गाड़ी की चाबी पे और नज़र मारेंगे, गाड़ी की चाबी जो आपको मिलती है लॉक अनलॉक और यहाँ पे पार्किंग लाइट, बूट ओपनिंग का ये सारी चीज़ें मिल जाती हैं चाबी में आपको। और यहाँ पे रिक्वेस्ट सेंसर। अब गाड़ी का दरवाज़ा देखते हैं भाई खोल के, तो गाड़ी का दरवाज़ा पूरा ड्यूल टोन में मिलता है। यहाँ पे आपको ब्लैक फिनिश के साथ आपको ये डोर हैंडल मिल जाता है, बट यहाँ पे लॉक करने के लिए कोई भी ऑप्शन नहीं है। फोर पावर विंडोज़ कंट्रोल्स यहाँ मिलते हैं, ये चीज़ बढ़िया है। और ये वन टाइम में वन टाइम आपको डाउन और वन टाइम में अप नहीं मिल पाएगा इसका ड्राइवर साइड का। यहाँ पे electrical O R B M adjust कर सकते हैं, बट फोल्डेबल का ऑप्शन नहीं है। बोतल के लिए स्पेस यहाँ मिल जाता है, स्पीकर की प्लेसमेंट मिल जाती है, अम्ब्रेला होल्डर मिल जाता है। सीट्स के बारे में बात करेंगे तो आगे पीछे कर सकते हैं, हाइट एडजस्टमेंट कर सकते हैं और रिक्लाइन कर सकते हैं, ये ऑप्शन मिलते हैं। ये जो सीट कवर आप देख रहे हैं ये एक्सेसरीज का पार्ट एड ऑन किए गए हैं। कंपनी से आपको फैब्रिक्स की सीट मिलती है, अगर आप चाहें तो कंपनी से ही एड ऑन ये वाली ये फीचर्स करा सकते हैं अपनी गाड़ी में। पूरा का पूरा डैशबोर्ड गाड़ी का इंटीरियर डुअल टोन में दिया गया है, जो कि बढ़िया। और यहाँ पे आपको कुछ कंट्रोल्स मिल जाते हैं।
ठीक है भाई, फोग लाइट्स के, लाइट्स के, और यहाँ पे ये चीज़ देखने के लिए सारी मिल जाती है। इंजन स्टार्ट स्टॉप बटन मिल जाते हैं और सराउंडिंग गोल्डन आपको एसी वेंट्स भी यहाँ देखने के लिए मिलते हैं। मीटर, मीटर इस कार में आपको फुल्ली सेमी फर्निश्ड देखने के लिए मिल जाता है। एनालॉग में स्पीडोमीटर, आरपीएम मीटर देखने के मिलता है और यहाँ पे से आप एमआईडी के सारे इन्फॉर्मेशन ले। स्टेयरिंग की बात करेंगे थोड़ी सी तो स्टेयरिंग बढ़िया है, वी शेप में सिल्वर टच के साथ देखने के लिए मिल जाता है, जो कि अच्छा लग रहा है देखने में। कंट्रोल्स इसके ऊपर आपको देखने के लिए मिल जाते हैं, तो काफ़ी सारी चीज़ें इसमें बढ़िया हैं। अगर एडजस्टमेंट की बात करें तो इसमें टिल्ट एडजस्टमेंट ही कर सकते हैं आप, टेलीस्कोपिक एडजस्टमेंट इस स्टेयरिंग में कार में आपको ऑप्शन में नहीं देखने के लिए मिलती है। सेवन इंचेस की display, Android, Apple CarPlay, Bluetooth connectivity के साथ यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाती है। हरमन की कनेक्टिविटी है तो साउंड बड़ा धमाकेदार होने वाला है। ठीक है, तो ये चीज़ और इसके लुक्स ड्यूल टोन बढ़िया चीज़ दी गई है, मुझे तो काफ़ी अच्छा लगा। आप भी मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा आपको कैसा लगा। नीचे आपको सराउंडिंग एसी वेंट के गोल्डन फिनिश के साथ मिल जाती है, ये चीज़ बहुत बढ़िया लगी मुझे। यहाँ से आप कंट्रोल्स कर सकते हैं सारी चीज़ें इंफोटेनमेंट की। बीच में हज़ार लाइट और ये जो एसी वेंट का डिज़ाइन है ये बढ़िया लगा। यहाँ पे आपको एसी हीटर के कंट्रोल्स मिल जाते हैं और नीचे आपको type A sorry type C और type E twelve volt charging socket, USB connectivity के लिए सारी चीज़ें मिल जाती हैं। छोटा सा स्पेस, फाइव स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन मिल जाता है और यहाँ पे टाइप ई की प्लेसमेंट एक और मिलती है। यहाँ पे ये नई चीज़ ऐड ऑन की गई है, आर्म रेस्ट फ्रंट में दोनों के लिए दो एयरबैग के साथ आती है ये वाली गाड़ी और ये आर्म रेस्ट वाला ऑप्शन काफ़ी अच्छा लगा। Hand brake, two cup holder space के साथ यहाँ मिल जाता है देखने के लिए। ड्यूल टोन डैशबोर्ड का जो कि कलर दिया हुआ है ये बड़ा बढ़िया है। लाइट के साथ ड्यूल टोन में ही ग्लोब बॉक्स का स्पेस मिलता है। यहाँ पे अपना लैपटॉप वगैरह भी आप रख सकते हैं, काफ़ी बड़ा है। तो ये चीज़ बहुत बढ़िया लगी। I R B M manually day and night shifting कर सकते हैं। लैंप एलईडी मिल जाता है विद माइक प्लेसमेंट और यहाँ पे सनरूफ का ये ऑप्शन है। ये चीज़ देखिए, ये चीज़ कितनी बढ़िया है। जो भी भाई हमारे माइक्रो एसयूवी कार लेना चाहते हैं विद सनरूफ, क्रिएटिव मॉडल को छोड़ के एक कम्प्लिस्ट मॉडल पे इस पे आ जाइए, सनरूफ का ऑप्शन आ जाएगा और काफ़ी सारे फीचर्स के साथ भी। तो ये चीज़ बहुत बढ़िया है, कम बजट में सनरूफ के पूरे मज़े और बढ़िया मज़े। तो ये चीज़ बहुत बढ़िया है कि टाटा का तो कोई जवाब ही नहीं है इन मामलों में। यहाँ पे आपको कोई मिरर देखने के लिए नहीं मिलता, यहाँ पे भी कार्ड होल्डर ये सिर्फ यहाँ भी नहीं मिलेगा। फ्रंट से ग्रैब हैंडल्स हटाए हैं गाड़ी में, पीछे की तरफ अभी भी ग्रैब हैंडल है और हेडरूम में कोई भी कमी नहीं है कहीं से कहीं तक। ये चीज़ बढ़िया है। वैसे फ्रंट में ग्रैब हैंडल हो सकते थे और हटने के बाद भी ठीक है। अब पीछे का माहौल और दिखाता हूँ, पीछे से गाड़ी का माहौल कैसा होने वाला है।
तो पीछे के डोर की बात करेंगे, पीछे भी आपको डोर हैंडल ब्लैकड आउट मिलने वाला है, power window switch dual tone में, बोतल का होल्डर स्पेस, बोतल स्पेस मिल जाता है पीछे। और ये अंदर का पूरा का पूरा माहौल, पूरा शमा हमारा इस तरीके का बंद जाता है। कंफर्ट फाइव स्टार रेटेड हमारी Tata Punch, फिक्स हेडरेस्ट यहाँ मिलते हैं। तो बैठने का जो मज़ा है भाई पूरा का पूरा वो Tata Punch में बिल्कुल मतलब कोई शिकायत ही नहीं है। और अगर गाड़ी के अंदर बैठने की बात की जाए तो मुझे नहीं लगता इसमें लेग रूम के लिए, अंडर थाई सपोर्ट के लिए कोई भी परेशानी है। मुझे तो कहीं से कहीं तक नहीं लगता, बिल्कुल फाइव स्टार रेटेड है और दिल जीतने वाली गाड़ी है। हर चीज़ में कम बजट के साथ, सारे फीचर्स के साथ तीन लोग आराम से बैठते हैं। और अगर तीन लोग नहीं, ज़्यादा भारी हो तो भाई दो बड़े लोग, दो अडल्ट और एक बच्चा आराम से ईजिली बैठ सकते हैं। पीछे कोई एसी वेंट नहीं मिलता, बट फ़ोन के लिए यहाँ पे रखने के लिए स्पेस ज़रूर मिल जाता है, फ़ोन होल्डर मिलता है, तो ये चीज़ बहुत बढ़िया है। अब जो आगे हम बात करेंगे बूट स्पेस की, और भाई पीछे से बैठ के ना बिल्कुल ऐसा लगता है इसका फ्रंट कैबिन लाजवाब। तो इसमें आपको इलेक्ट्रिक रिक्वेस्ट सेंसर के साथ बूट स्पेस ओपनिंग का ऑप्शन मिलता है। तीन सौ छियासठ लीटर का बूट स्पेस बहुत बड़ा सा मिल जाता है। पंचर रिपेयर किट बहुत काम आने वाली है, बढ़िया। एक ऑप्शन और मिलता है लाइट्स का, अब आपको लाइट का ऑप्शन मिल जाता है। और नीचे मैट हटा के अगर हम देखें पंद्रह इंच का स्पेयर व्हील मिलेगा जो कि स्टील रिम ही है, ठीक है, बढ़िया है। बराबर के टायर मिल जाएंगे इसमें आपको पांचों। अब करेंगे इंजन के बारे में बात हम। तो जो इंजन के बारे में बात है, ग्यारह सौ निन्यानवे सीसी का इंजन, इस एट्टी सेवन बी एच पी की पावर और एक, एक सौ पंद्रह एन एम का टॉर्क, बीस किलोमीटर पर लीटर का एवरेज इसमें आपको मिलता है। वन पॉइंट टू लीटर का रेवेट्रॉन पेट्रोल थ्री सिलेंडर इंजन इसमें आपको देखने के लिए मिल जाते हैं। बी एस सिक्स आने के बाद, फेज़ टू के बाद रिक्वायरमेंट और ज़्यादा बढ़िया हो गई है टाटा के इंजन में। थ्री सिलेंडर इंजन है इसके अंदर। इस गाड़ी के प्राइसिंग के बारे में बात करें तो मैं आपको बता देता हूँ, Tata Punch Acumlised S petrol variant है, ये टॉप मॉडल है। तो इसमें आपको जो इसका एक्स शोरूम प्राइस आपको आठ लाख पच्चीस हज़ार से लेके नौ लाख तीस हज़ार रुपये तक का मिल जाएगा। तो मेरी वीडियो इस तरीके की थी, कुछ आपको अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना। चैनल पर अगर आप नए हैं तो भाई सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल भी मत जाना। अब मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में।